Hello everyone, welcome to back Rimpee Silai tips में। तो आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं डिज़ाइनर ब्लाउज। फ्रंट पल्ले में वी शेप दिए हैं, बैक में हमने इस तरह से चौकोर गले बनाए हैं। बाजू को हम इस तरह से अम्ब्रेला स्लीव में बनाए हैं डबल लेयर में। आप देख सकते हैं फिनिशिंग कितनी अच्छी आई है और फिटिंग भी कितनी अच्छी आई है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसकी हम cutting और stitching का पूरा टोटल वीडियो देंगे फ्रंट और बैक दोनों पार्ट में। और यहाँ फ्रिल की शेप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने पीको किए हैं जिससे इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी आती है। अम्ब्रेला स्लीव जो होती हैं पीको से ही एक इसका लुक जो होता है, इसका लुक अच्छे से ही इन्हेंस हो जाता है। यहाँ पे हमने पहले से ही मार्किंग करके रख लिए हैं लाइनिंग के पेपर पे। यहाँ हमें थर्टी टू साइज़ के अकॉर्डिंग मार्किंग किए हैं और जो सिंपल ब्लाउज में टक्स रहते हैं फोर टक्स वाले, सेम उसी तरह मार्किंग है, बट इसमें जो टक्स हैं दो ही टक्स लगाए हैं और नीचे बेल्ट का शेप दिए हैं, फ्रंट में भी दिए हैं और बैक में इस तरह से टेन इंच की डीपनेस देकर चौकोर गले का शेप दिए हैं। तो चलिए एक बार फिर से हम आपको फिटिंग की मार्किंग करते हुए बता देते हैं। तो यहाँ पे हमने साढ़े नौ इंच के टोटल कपड़ा रखे हैं और लाइनिंग का, और इस तरह से डेढ़ इंच मार्जिन रखे हैं। मार्जिन लेते हुए यहाँ बैक पार्ट की मार्किंग कर लेते हैं। तो वन प्लस एक्स्ट्रा लेते हुए हमने चौदह इंच लिए हैं और टेन इंच लिए हैं इसकी डीपनेस, जो गले की डीपनेस होती है। फोर पॉइंट फाइव बैक टक्स जो हैं यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव इंच है और इस तरह से जो आर्म होल वाले पार्ट है five inch five point five inch है। और यहाँ पे देख सकते हैं मैंने फ्रंट वाले पार्ट को शेप बता रहे हैं। यहाँ पे जो हमने बेल्ट की शेप दिए हैं वो बारह इंच पे दिए हैं और इस तरह से जो टोटल लंबाई है फिफ्टीन इंच है। तो फिफ्टीन इंच के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरह से फ्रंट गले की जो डीपनेस है हमने यहाँ पे सेवन इंच रखे हैं। इस तरह से हल्का से इसे वी शेप दिए हैं और जो पॉइंट है यहाँ पे साढ़े नौ इंच रखे हैं। तो इस तरह से हम दो टक्स लगा दिए हैं नॉर्मली। और जो नॉर्मली हम ब्लाउज की cutting करते हैं फोर टक्स सेम उसी तरह से रहेगा। इसको हम डिज़ाइनर ब्लाउज में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे आइए चलिए बताते हैं। तो यहाँ पे हमने cutting स्टार्ट कर दिए हैं इस तरह से। जो हमने मार्क किए हैं सेम उसी तरह से हम इसे cutting करेंगे। यहाँ पे हम शोल्डर को हल्का सा डाउन करेंगे जिसकी वजह से जो हमारे बैक पार्ट हैं गिरेंगे नहीं, आप डोरी अटैच करें या ना करें। इस तरह से अगर आप हल्का सा गले का जो है आधा इंच डाउन कर देते हैं तो गला जो है गिरता नहीं है। डीप गले में अक्सर ये किया जाता है। तो यहाँ पे cutting कर लिए हैं और इसी मेन फैब्रिक पे भी रख के हम कट कर लिए हैं। स्लीव के लिए, अम्ब्रेला स्लीव के लिए इस तरह से हमने एक जॉर्जेट का फैब्रिक लिया है और इसको इस तरह से चौकोर वाले पार्ट कट कर लेंगे। तो इसकी जो लंबाई है वो हम तेरह इंच ही रखे हैं, चौदह इंच रहता है लेकिन एक इंच कम है तो यहाँ पे हम साढ़े छः इंच छः इंच का ही जो है स्लीव का लंबाई दे पाए हैं। तो इस तरह से हम एक सर्कल कट किए हैं। सर्कल कट करने के बाद इस तरह से दो पार्ट कट कर लेंगे। और इसके बाद जो इस छोटा वाला पार्ट है, वो हमने इस तरह से टेन इंच पे किए हैं। एक पार्ट हमने टेन इंच रखे हैं और एक पार्ट हमने फोर्टीन इंच रखे हैं। तो इस तरह से दोनों पार्ट को सर्कल को इस तरह से बराबर करेंगे और दोनों स्लीव जो हम एक बराबर करके अल्पिन से सेट कर लेंगे। इसके बाद हम सेंटर पॉइंट की मार्किंग करेंगे और सेंटर पॉइंट की मार्किंग करते हुए इसमें हम नीचे वाले गोलाई का शेप दे देंगे बाजू जिसमें हम स्लीव को अटैच करेंगे। तो सेंटर पॉइंट निकालते हुए तीन इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे। तीन इंच एक्स्ट्रा रखने के बाद इस तरह से मिला लेंगे और बराबर से रखते हुए इसे हम हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। तो यहाँ पे हम इसको मिलाते हुए राउंड शेप दे देंगे। कम से कम वन इंच की गहराई से ही राउंड शेप देना है। अगर थोड़ा बहुत कम पड़े कटिंग करने में तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी कट कर लेते हैं, क्योंकि जो बाजू की पूरी गुलाई है थर्टी टू के अकॉर्डिंग जो है, ये जो आर्म होल के शेप आते हैं साढ़े सात इंच आते हैं, सेवन पॉइंट फाइव इंच तक। और इस तरह से हमें कम पड़ रहे थे तो हमने थोड़े से और एक्स्ट्रा ले लिए हैं, जिससे तो क्या होता है, ये पूरा जो गोलाई है हमारे बाजू में अच्छे से अटैच हो जाए। यहाँ पे देख सकते हैं अभी भी हमें थोड़ी सी कम लग रही है तो इसे हल्का हल्का साइड से और फिनिशिंग दे के हम थोड़ा चौड़ा कर लेंगे। तो इसको चौड़ा करने के बाद इसको हम खोल के एक बार फिर से देख लेते हैं और स्लीव की लंबाई का मेज़रमेंट कर लेते हैं। तो इस तरह से हम बराबर से लफा के देख लेंगे। तो अम्ब्रेला स्लीव को इस तरह से खींच के हम देख लेते हैं कि सेवन पॉइंट फाइव इंच आ रहे हैं कि नहीं, ताकि जो हमारे आर्म होल वाले पार्ट हों उसमें अटैच हो जाएँ। तो ये टोटल सेवन इंच आ रहे हैं तो ये इतना सफिशिएंट थर्टी टू साइज़ के अकॉर्डिंग ये सेवन इंच परफेक्ट आता है स्लीव आर्म होल की गुलाई के लिए। तो इस तरह से हमने इसे कट कर लिए हैं। अब इसे चलिए स्टिच करते हैं। तो दोनों पार्ट को अलग अलग करके, दोनों स्लीव को अलग अलग करके हम इस तरह से राउंड में स्टिच कर लेंगे, ताकि जो हमारी पीको वाली पीको हो तो अलग अलग ना हो और फिनिशिंग अच्छी आए। अलग अलग करने के बाद इसे हम स्टिच कर लेंगे। इस तरह से राउंड में हमें स्टिच कर लेना है। अगर वीडियो में आप नए हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर किया करिए। सब्सक्राइब करने से हम थोड़ा मोटिवेट होते हैं और कमेंट करने से हमें थोड़ी सी हिम्मत रहती है ताकि हम आगे आपके लिए नए नए वीडियो लाते रहें। इस तरह से स्टिच करने के बाद आप साइड के किनारे आप सिल भी सकते हैं। अगर आपके पास पीको वाली मशीन ना हो, अगर हो तो आप इस तरह से पीको कर लें, क्योंकि पीको करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हमने इसे दिखाया नहीं है। अब आते हैं हम फ्रंट वाले पार्ट पे। तो फ्रंट वाले पार्ट को इस तरह से वी गले के जो शेप है सेम उसी तरह रख के हमें स्टिच कर लेंगे।
और इस तरह से हम इसे कट कर लेंगे। कट करने के बाद आपको सिंपली पता है, जो आप नॉर्मल ब्लाउज सिलते हैं तो आपको पता ही होगा इसे इसे कट देना क्यों ज़रूरी होता है, इसे इसकी फिनिशिंग अच्छी आती है और जो शेप होते हैं प्रॉपर क्लियर दिखते हैं। कट करने से इसे stitching इसकी जो शेप है प्रॉपर क्लियर दिखते हैं और इसे हम शेप दे देते हैं। इस तरह से हम हाथों से नाखून से प्रेस कर लेंगे और प्रेस करने के बाद इसे ऊपर से टॉप स्टिच लगा देंगे। सीक्वेंस वाले ब्लाउज आजकल ज़्यादा ट्रेंड में चल रहे हैं तो हमने इस तरह से सीक्वेंस वाला ही फैब्रिक यूज़ किए हैं। और इस तरह से जो बाकी हमारे एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको इस तरह से स्टिच लगा लेंगे। स्टिच लगाने के बाद एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लेंगे। यहाँ पर हम एक्स्ट्रा पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। और प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर किया करिए ताकि हमें भी थोड़ी सी मोटिवेट मिले। जो टक्स थे दोनों, उस टक्स को हम पॉइंट को इस तरह से थोड़ा और डार्क कर लेंगे। डार्क करने के बाद यहाँ पे हम नॉर्मली जो टक्स लगाते हैं इस तरह से टक्स लगा लेंगे। ये ब्लाउज़ बहुत ही सिंपल है, बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और इसे बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगते हैं और इसकी जो फिनिशिंग और शेप है एकदम बिल्कुल डिज़ाइनर ब्लाउज़ की तरह आते हैं। तो ये जो दो दो टक्स लगाए हमने, टक्स लगाने के बाद देख सकते हैं पफ हल्का हल्का क्रिएट हो गया है और जो सेंटर में हम मार्क कर रहे हैं इस पर हम प्लेट डालेंगे, जिसकी वजह से बिल्कुल ही जो इसका शेप है बिल्कुल क्लियर और आसानी से आ जाएगा। यहाँ पे हम आपको स्टिच लगाते हुए प्लेट को डालते जाएंगे। एक बार आप इस तरह के ब्लाउज़ ज़रूर बना के देखिए, इसकी फिनिशिंग कितनी अच्छी आती है। और इस सब ब्लाउज़ को जो है डिज़ाइनर साड़ियों में पहनने से अक्सर ये ब्लैक कलर की साड़ी पे रेड वाली जो कंट्रास्ट ब्लाउज का फैशन चल रहा है उस पर ये बहुत ज़्यादा प्लीट डालने के बाद अब आते हैं नीचे के बेल्ट ज्वाइंट करने की। तो जो कॉर्नर वाले पार्ट हैं सेंटर पॉइंट, उससे कॉर्नर वाले पार्ट से मिलाते हुए हम इसे यहाँ पर अटैच करेंगे। नीचे के साइड हमने लाइनिंग का कपड़ा रखे हैं और ऊपर के साइड हमने मेन फैब्रिक रखे हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं दोनों ओर हमने स्टिच कर लिए हैं और स्टिच करने के बाद इसे हम ऊपर से हम यहाँ टॉप स्टिच लगा लेंगे और सिलाई को अच्छे से सेट कर लेंगे। टॉप स्टिच देने के बाद यहाँ पे हम इस तरह से फोल्ड करेंगे राउंड में और नीचे वाले पोर्शन को स्टिच करेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही क्लियर के साथ हम फिनिशिंग का लुक देते हैं। कहीं पे इसे मार्जिन को उसी में हम एडजस्ट करते हुए इसे स्टिच कर लेंगे इस तरह से।
हम चारों तरफ़ से गुम सिलाई वाली स्टिच बताते हैं। हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक किया करिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किया करिए ताकि हमें भी और इस तरह से ओपन करने के बाद जो एक्स्ट्रा मार्जिन निकलते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है और यहाँ पे हमने किसी भी कप का यूज़ नहीं किए हैं। इसके बाद हम बैक वाला पार्ट ले लेंगे और यहाँ पे जो हम फोर इंच पे हल्का सा कट लगाए हैं वो डोरी के लिए इस तरह से लगाए हैं ताकि जो डोरी हमारी वो एक ही साथ स्टिच हो जाए और गुम हो जाए। तो नीचे के साइड से इस तरह से हम एक स्टिच लगा देंगे और स्टिच लगा के पलट लेंगे। जिस तरह से हम पलट वाली सिलाई लगाते हैं सेम इसी तरह, क्योंकि जो हमारा कपड़ा है वो ठीक है और इस तरह से हम पलट के सिलाई लगा लेंगे। लाइटली हमारा कपड़ा होता है तो नीचे किस तरह से हम तिरपाई वाले पार्ट को बनाते हैं। तो यहाँ पे हम उल्टे साइड में ही इस तरह से सेट कर लेंगे कपड़े को और यहाँ पे हम नेक की, नेक को भी इस तरह से स्टिच कर लेंगे। और जो हमने कट लगाए थे, कट को हमने इस तरह से डोरी अटैच कर दिए हैं। बिल्कुल बराबर से इक्वल में ही हम इसे चौकोर गले में शेप में जो कटिंग हुआ है उसको हम इस तरह से स्टिच कर लेंगे। इसके बाद जो नेक वाले पार्ट हैं एक्स्ट्रा कपड़े की फैब्रिक में उसको हम कट कर लेते हैं। और यह कट करने के बाद कटिंग जो है हल्के हल्के कॉर्नर पे हम कट कर लेंगे और नोचेस दे देंगे। तो इसको भी हम पलट लेंगे और इस तरह से हम इसे पलट लेंगे। पलटने के बाद इसे ऊपर से हम टॉप स्टिच लगा लेंगे। जो शेप है बिल्कुल प्रॉपर हो और फिनिशिंग के साथ। टॉप स्टिच इस तरह से हम लगा लेंगे। पूरा बराबर से हम इसे पकड़ते हुए और जो एक्स्ट्रा मार्जिन है उसको भी हम सिलाई करके इसको एक्स्ट्रा मार्जिन उसको कट कर लेंगे। कटिंग करने के बाद यहाँ पे हम बैक पार्ट में टक्स लगा लेंगे जो हमने मार्क किए थे। उन दोनों पार्ट को इस तरह से टक्स लगा के रेडी कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट और बैक दोनों पल्ले हमारे तैयार हो गए हैं। अब इसकी शोल्डर ज्वाइंट करने की बारी है तो शोल्डर को इस तरह से हम भी गुम सिलाई देते हैं। तो बीच में हम इस पार्ट को इस तरह से रखेंगे और अस्तर के अंदर इस पार्ट को ओपन रखते हैं और इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं। इससे हमारे जो शोल्डर होते हैं वो भी गुम हो जाते हैं और फिनिशिंग अच्छी आती है। तो यहाँ पे हम आ, साइड वाले जो पार्ट होते हैं उनको भी इस तरह से सीधे में ही सिलाई करके ले लेते हैं जिससे हमारे अंदर के साइड में पार्ट जो है वो भी अच्छे से गुम सिलाई के साथ हो जाए। तो हम यहाँ पे जो अम्ब्रेला स्लीव है उसको यहाँ गोल बाजू में ही लगाते हैं और इस तरह से जो हम डेढ़ इंच की मार्जिन लिए थे उसको इस तरह से हम स्टिच कर लेंगे, दो दो स्टिच लगा लेंगे और आप अपनी फिटिंग के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकती हैं।
इसी तरह से हमने दोनों साइड में इस तरह से दो दो सिलाई को स्टिच कर दिए हैं। इसके बाद जो हम स्लीव रेडी किए थे और शोल्डर पे कट लगाए थे तो कट मार्किंग को ध्यान में रखते हुए इसे स्टिच करेंगे। याद रखें जो नीचे वाले पार्ट हैं वो थोड़े छोटे होते हैं, छोटे वाले साइड को हम नीचे रखेंगे और बड़े वाले पार्ट को आर्म होल वाले साइड पे रखते हुए इसे स्टिच करेंगे। तो गोल बाजू जो होते हैं ब्लाउज को इस तरह से उल्टा रखेंगे और अंदर की साइड को ये जो स्लीव है उसको डाल के हम स्टिच करेंगे। तो बिल्कुल राउंड में एकदम स्टिच करेंगे और शोल्डर से हम कट लगाए थे जिसकी वजह से ये बिल्कुल बराबर शेप में स्टिच हो गए हैं। अगर मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग सही ब्लाउज को स्लीव की कटिंग होती है तो उसकी सिलाई में भी कहीं पे एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं दिखते हैं। हल्के फुल्के होते हैं तो उन्हें हल्का सा खींच के अगर स्लीव वाला पार्ट जो हमारा बड़ा रहता है तो हम नीचे वाले पार्ट को खींच लेते हैं, ब्लाउज वाले पार्ट को अगर छोटा रहता है तो उसको स्लीव वाले पार्ट को खींच लेते हैं। तो इस तरह से स्लीव रेडी हो गए हैं, आप देख सकते हैं। दोनों पार्ट में हम इसी तरह से अटैच कर लिए हैं और बात आती है बैक वाले पार्ट में हुक आई लगाने की तो यहाँ पे हुक वाले आई वाले पार्ट हम बना रहे हैं। हुक वाले पार्ट को हम बना लिए हैं और इस तरह से पहले एक सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब इसमें क्या करेंगे, आई जो है हम मशीन से ही बना लेंगे। इस तरह से वी शेप में बनाते हुए मार्क किए थे हमने, फोर आई वाले पार्ट बना लिए हैं जिसमें हम फोर हुक लगाएँगे इसे। तो इस तरह से बनाने के बाद हम हुक को हाथों से अटैच कर लेंगे। इसके पहले हम यहाँ पर डोरी में लटकन अटैच करेंगे। तो जो चौड़ा वाला एम्ब्रॉयडरी वाला फैब्रिक है उसको हम एक बड़ा सा लटकन बनाएँगे और जो प्लेन कपड़े हैं उसको हम ऊपर से छोटा सा लटकन बना के इसे इसके ऊपर अटैच कर देंगे, जिससे ये लटकन बहुत प्यारा लगेगा। तो लटकन लगने के बाद ये ब्लाउज कंप्लीट हो गए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बैक में बिल्कुल आसानी से हम इसे स्टिच कर लेंगे हैं। तो है ना, बिल्कुल आसान डिज़ाइनर ब्लाउज भी बिना कफ के भी बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग और शेप ला सकते हैं। अगर आपकी सिलाई में फिनिशिंग है तो आप कोई भी सिंपल कपड़े को भी डिज़ाइनर ब्लाउज़ बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। और इस तरह से जो प्लीट वाले ब्लाउज होते हैं, इसका जो शेप होता है बिल्कुल प्रॉपर आता है और कप का शेप में बिल्कुल अच्छे से क्लियर आता है। तो आप इस तरह से ब्लाउज़ का ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही फिनिशिंग है। I hope हमारा जो आइडिया है ब्लाउज का आपको पसंद आया होगा। आज का ब्लाउज बिल्कुल आप देख सकते हैं, हमने इसे ट्राई भी किए हैं। और ये डबल लेयर की जो हमने अम्ब्रेला स्लीव बनाए हैं, इससे इस ब्लाउज में और भी चार चाँद लग गए हैं। और यहाँ पे हमने प्लेन फैब्रिक का यूज किए हैं क्योंकि एम्ब्रॉयडरी वाले जो स्लीव है। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। आएंगे कुछ नए टिप्स और ट्रिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।